Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको कैस्टर ऑयल के बारे में बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। कैस्टर ऑयल तो हम सभी जानते हैं, परंतु इसे लगाने का सही तरीका क्या है, इसके बारे में बहुत कम लोगों को जानकारी है। जितना ज़्यादा कैस्टर ऑयल फ़ायदेमंद होता है दोस्तों, यदि उसे आप सही ढंग से लगाएँगे तो ही इसका भरपूर फ़ायदा मिलेगा। किस तरह से लगाना है और किस तरह से इसमें दूसरे ऑयल को मिक्स करना है, सारे डिटेल्स इसमें शेयर करने वाली हूँ। तो कैस्टर ऑयल की ये तीन बॉटल देख रहे हैं दोस्तों, किसी भी मेडिकल स्टोर में आपको अरंडी का तेल मिल जाएगा। कैस्टर ऑयल किसी भी अच्छी कंपनी का लें, किसी आयुर्वेदिक दुकान में भी आपको मिल जाएगा। तो ये जो दो बॉटल देख रहे हैं दोस्तों, ये मैं एक मेडिकल स्टोर से खरीद कर लाई हूँ और जो तीसरी बॉटल जिसमें हिंदी में लिखा है अरंडी का तेल, इसे मैंने एक आयुर्वेदिक दुकान से खरीदा है। तो कैस्टर ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत ही फायदेमंद है, बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है और बालों के टूटने को रोकता है। परंतु कभी भी हमें प्योर कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि आप बिल्कुल प्योर कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल करेंगे ना दोस्तों, तो आपको इसे स्प्रेड करने में, लगाने में बहुत परेशानी होगी। बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा होता है, तेज़ी से फैलता नहीं है, इसलिए आपको pure castor oil castor oil नहीं लगाना है। किसी भी कैरियर ऑयल को इसमें मिक्स करना है ताकि ये जो तेल है, इतना आप देख सकते हैं मैं निकाल रही हूँ तो कितना गाढ़ा है, इसका गाढ़ापन कम हो जाए। अगर गाढ़े गाढ़े तेल को आप लगाएंगे ना दोस्तों, तो आपके जो बाल हैं वो बहुत तेज़ी से रगड़ खाएंगे और बाल कमज़ोर होकर टूटने लगेंगे। इसलिए कभी भी अरंडी के तेल को प्योर ना लगाएं, किसी कैरियर ऑयल में, किसी भी तरह के ऑयल में मिक्स करके लगाना। कितना मिक्स करना है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक छोटी चम्मच कैस्टर ऑयल लिया है और इसमें आपको मिलाना है तीन चम्मच ऑलिव ऑयल। दोस्तों तिगुना मिलाना है, आप ये ना सोचें कि आपको सिर्फ एक चम्मच अरंडी का तेल और एक चम्मच ऑलिव ऑयल मिलाना है, बिल्कुल नहीं, तीन गुना आपको तेल मिलाना है। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑलिव ऑयल की जगह नारियल का तेल, कोकोनट ऑयल भी मिक्स कर सकते हैं। हमें तो कैस्टर ऑयल का भरपूर फ़ायदा लेना है, परंतु ये इतना गाढ़ा होता है दोस्तों कि हमारे सिर में अच्छी तरह से हमसे इससे मालिश करते नहीं बनता है, ये स्प्रेड ही नहीं होने पाता, इतना थिक होता है। तो प्योर ना लगाएं। और मैंने भी यहाँ पर तीन चम्मच ऑलिव ऑयल डाल दिया है, आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं, आप बादाम का तेल, आलमंड ऑयल भी डाल सकते हैं, जो भी तेल आपके पास है इसे मिक्स करके जब भी कैस्टर ऑयल अपने बालों पर लगाएं दोस्तों, हमेशा उसे हल्का सा गर्म कर लें। गर्म करने से क्या होता है दोस्तों, एक तो यह पतला हो जाता है, इसकी थिकनेस कम हो जाती है, और जब हल्का गुनगुने तेल को हम अपने स्कैल्प पर लगाते हैं तो इसका भरपूर बेनिफिट हमें मिलता है। हमारे बालों की जड़ें मजबूत होती हैं, बालों का टूटना रुकता है, बाल हमारे काले, घने और लंबे होते हैं।
तो दोस्तों, कभी भी तेल को मैं इस तरह से गैस पर गर्म नहीं कर रही हूँ, आपको भी नहीं करना, डबल बॉयलर मेथड से गर्म करना है। एक बर्तन में पानी ले लिया है और गर्म पानी के बर्तन में मैंने इस तेल की कटोरी को रख दिया है, जिसमें मैंने कैस्टर ऑयल और ऑलिव ऑयल मिक्स किया है। हल्का गुनगुना करके फिर आपको अपने बालों पर इसे लगाना है। तो दोस्तों, जो कैस्टर ऑयल होता है, इसके अलावा आप अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं, आप चेहरे पर प्योर कैस्टर ऑयल भी लगा सकते हैं दोस्तों। तो चेहरे की त्वचा में कसाव आता है, जिनकी ड्राई स्किन है उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है कैस्टर ऑयल। इसके अलावा आप रात को सोते समय अपने नाखूनों में लगाएं, नेल्स में लगाएं, नाखून का टूटना बंद होगा, नाखून मजबूत होंगे। इसके अलावा आप कैस्टर ऑयल को अपने आईब्रो पर लगाएंगे तो आपकी जो आईब्रो है उसमें बाल भी अच्छे घने आएंगे, काले आएंगे। दोस्तों, आप अपने पलकों पर भी लगा सकते हैं, आपके आई लैशेस पर भी लगाएं, आई लैशेस की लंबाई भी बढ़ेगी, साथ ही उनमें कालापन और घनापन भी आएगा। साथ ही डिलीवरी के बाद जो स्ट्रेच मार्क हो जाते हैं, स्ट्रेच मार्क पर भी आप कैस्टर ऑयल को लगाएंगे तो स्ट्रेच मार्क के निशान भी दूर हो जाते हैं। इतना ज़्यादा फायदेमंद होता है अरंडी का तेल। इस तरह से रुई का एक छोटा सा टुकड़ा ले लिया है, कॉटन बॉल ले ली है। कॉटन बॉल को इस ऑयल में मैं डिप करती जा रही हूँ, ये देखें, और इस तरह से मेरी बेटी आपको लगा लगा के दिखाती जा रही है। ये इस आपको अप्लाई करने का तरीका बता रही दोस्तों कि किस तरह से अप्लाई करना है। पार्टीशन करते जाएं दोस्तों और पूरे स्कैल्प पर, बालों की जड़ों पर आप इसे लगाएं। बाद में जो कटोरी में तेल बच जाए उसे आप अपने हाथों में लेकर बालों की लंबाई पर भी लगाएं। ये देखें, और इस तेल को हो सके तो रात भर लगाएं तो और भी ज़्यादा फायदा मिलेगा। कई लोग रात भर नहीं लगा पाते हैं दोस्तों, तो नहाने से कम से कम डेढ़ से दो घंटे पहले आप इस तेल को ज़रूर लगाएं ताकि आपकी बालों की जड़ों तक के ये तेल जा सके, बालों का टूटना रुकेगा, बाल जड़ से मजबूत होंगे, डैंड्रफ की समस्या हल होगी, दो मुंहे बालों से भी छुटकारा मिलेगा, बाल आपके काले, घने और मजबूत होंगे। ये देखिए, तो जो तेल बच गया है दोस्तों, इसे लंबाई में लगाने के बाद आपको हल्के हाथों से ही स्कैल्प की मसाज करना है। हंड्रेड परसेंट इसका आपको रिजल्ट मिलेगा। अगर गंजेपन की समस्या है दोस्तों, कई लोगों को आ, माथे में किनारे किनारे बाल खत्म हो जाते हैं, गंजापन आ जाता है, तो बाल रीग्रोथ होंगे दोस्तों, नए बाल उगना शुरू होंगे। तो किसी भी अच्छी कंपनी का आप इसे लें। ये देखिए, पूरे बालों की लंबाई पर इसे लगा लिया है, अच्छी तरह से मसाज करते हुए ही लगाना है। तो ये सही तरीका है दोस्तों कैस्टर ऑयल को बालों में लगाने का, क्योंकि ये ऑयल जो होता है दोस्तों, थोड़ी इसकी गंध थोड़ी तेज होती है, परंतु ये तेल बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा बालों की पूरी लंबाई पर भी लगाएं, फिर चाहें तो एक बन बना लें, चोटी कर लें या बालों को बांध लें ताकि डेढ़ दो घंटे लगे रहे। रात भर रखेंगे तो और भी अच्छा असर आएगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो इस तरह से आपको अपने बालों का बन बना लेना है दोस्तों, और इसे लगाकर कम से कम आपको दो घंटे छोड़ना है ताकि इसका आपको भरपूर फायदा मिल सके।
तो कैस्टर ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अब दोस्तों एक तरीका और बता रही हूँ ताकि इस ऑयल का आपको भरपूर फ़ायदा मिल सके। यहाँ पर एक बर्तन में मैंने पानी को उबलने रख दिया। अच्छा गर्म पानी लेना है और इस गर्म पानी में आप कोई भी कॉटन का जो टॉवेल होता है, कॉटन का कोई भी कपड़ा हो आपके पास, उसे डिप करें और उस टॉवेल को गर्म पानी को जिसमें डुबाया है आपने, उसे निचोड़ लें। निचोड़ने के बाद आपको इससे अपने बालों को रैप करना है, बालों को बांध कर रखना है, कम से कम तीन मिनट तक बांध कर रखें ताकि इसकी गरम-गरम जो भाप है, स्टीम है, वह आपके बालों तक जाए, बालों की जड़ें मजबूत होंगी और जो हमने तेल लगाया है वह तेल आपके स्कैल्प के अंदर तक जाएगा, बालों की जड़ों तक जाएगा और बाल जड़ से मजबूत होंगे। इस प्रोसेस को पाँच से छः बार करना है। ये देखिए, हम लोग टॉवेल को गर्म पानी में डिप कर करके मैं देती जा रही हूँ मेरी बेटी को और वह इस तरह से अपने बालों को बांधती जा रही है, लपेटती जा रही है, कुछ इस तरह से। कम से कम पाँच से छः बार इस प्रोसेस को दोहराएं। ब्लड सर्कुलेशन भी फास्ट होगा दोस्तों और हेयर ग्रोथ अच्छी होगी। उसके बाद किसी भी केमिकल फ्री शैम्पू से हेयर वॉश कर सकते हैं।